एक ऐसा देश जहां भारत का एक मजदूर एक महीने में 2,20,000 रुपए असानी से कमा सकता है और एक ऐसा देश जहां आप चुईंगम चवाकर रास्ते में फेक दिया तो आपको 55,000,000 रुपए तक का जुर्माना चुकाना पड़ सकता है और इस देश की लड़कियां खुबसूर्ती के मामले में बहुत से देशों में पहले नमबर बढ़ाती है तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम सिंगपूर देश के बारे में कुछ ऐसे ही हैरतंगेज फैक्ट जानेगे जिसको देखने के बाद आप धंग रह जाएंगे और साथ में ये भी जानेगे कि सिंगपूर जाने आने का कुल कितना खर्च करना पड़ सकता है साइद आप सभी लोगों को पता ही होगा कि सिंगपूर देश एसिया के मद्ध में मलेसिया और इंडोनेसिया के बीच में वसा एक बहुत ही अमीर और छोटा देश है जिसकी राधानी सिंगपूर सिटी है आपको यह बात जानकर हैरानी होगी कि सिंगपूर देश एसिया का एक बहुत ही छोटा देश होने के बाद भी यह देश एसिया के सबसे अमीर देशों की लिष्ट में तीसरे नमबर पराता है दरसल बात यहा है कि यह देश एसिया के सेंटर में पड़ता है इसलिए इसे एसिया का एकोनिमी कैपिटल भी कहा जाता है सिंगपूर देश की कुल ज़संख्या मात्र 57 लाक है और यहां की ओफिसियल भासा अंग्रेजी है और यहां के बहुत से इलाकों में तमिल भी बोरी जाती है क्या आपको पता है कि सिंगपूर की करेंसी सिंगपूरी डॉलर है यहां का एक डॉलर भारत के 55 रुपे के आसवास होता है लेकिन सबसे चौकाने वाली बात यहा है कि सिंगपूर में भारत का एक मजदूर भी आसानी से इस देश में प्रति दिन 133 सिंगपूरी डॉलर्स जिसको भारत के रुपियों में अनुमान लगाएं तो 7300 रुपे आसानी से कमा सकता है अगर इसको महीने के हिसाब से देखा जाये तो प्रति महीने 4000 डॉलर्स यानि कि एक भारत का मजदूर 220,000 रुपे आसानी से सिंगपूर देश में कमा सकता है है नामेजिंग दोस्तों सिंगपूर कौन कौन जाना चाता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं सिंगपूर देश के कानू बहुत ही सकत है इसलिए इस देश को जरूर्मानों का देश भी कहा जाता है जैसे कि अगर आपने पबलिक टॉलेट को यूज करने के बाद फ्लैस करना भोल गये तो आपको 3 साल तक की जेल या फिर 5 लाख तक का जरूर्माना देना पड़ सकता है और क्या आपको पता है कि सिंगपूर में आप बिना पर्मिसन के किसी के वाइफाई को यूज नहीं कर सकते हैं अगर आप ऐसा करते हुए पकड़े गए तो आपको 10 साल तक की जेल या फिर भारी जुर्माना देना पड़ सकता है क्योंकि इस देश में मोबाईल डेटा का रेट बहुत ही ज्यादा है जैसे कि अपने देश में जीयों के आने से पहले था है ना जी बत हैर क्या आप जानते हैं कि इस देश को सिंगों का सहर भी कहा जाता है लेकिन आज तक या पतन नहीं चल पाया है कि या क्यों कहा जाता है क्योंकि इस देश में एक भी सीर नहीं पाया जाता अजीव फैक्ट है यार सिंगपूर देश भले ही एसिया के सबसे अमीर देशों के लिश्ट में आता हो पर क्या आपको पता है कि सिंगपूर देश तिरसर छोटे छोटे आईलेंड से मिलकर बना हुआ है जो खुबसूरती के मामले में कई देशों को पीछे छोड़ता है लेकिन यह देश छेतरफल के हिसाब से हमारे देश की आर्थिक राजधानी मुंबई से भी छोटा है सिंगपूर की एक बात सबसे चोकाने वाली यह है कि अगर आपने किसी पबलिक प्लेस पर चुइंगम खाकर थूख दिया तो आपको 55 लाख रुपए तक का जुर्माना देना पड़ सकता है इतने में तो हमारे देश में एक माहल भी खड़ा किया जा सकता है दरसल दोस्तों बात यह है कि यह जुर्माना सिंगपूरी लोगों के लिए बहुत ही महमली रगम है क्योंकि सिंगपूर देश का हर चाटवा इंसान मिलीनियर है यहाँ पर गरीबी का परसेंटेज नके बराबर है आपके खुसी की बात यह है कि सिंगपूर की लड़कियां दुनिया के सबसे खुबसूरत लड़कियों में से एक आती है यहाँ की लड़कियां बहुत ही अमीर और इमानदार होती है जहां आज भी दुनिया में बहुत से देश आजादी के लिए बलिदान दिये जा रहे हैं वहीं सिंगपूर एक ऐसा देश है जिसको मलेसिया ने खुद ही आजाद कर दिया था लेकिन मलेसिय देश इस बात का आज भी पस्तावा करता है कि सिंगपूर देश मलेसिया का ही राज्य होना चाहिए था अगर दोस्तों आपको सिंगपूर जाने का मौका मिले तो आप वहां की फेमस डिस्स चिली क्रैब एक बार जरूर टेस्ट किजिगा क्योंकि यह डिस्स दुनिया की साथवे नमबर की आईकोनिक डिस्स मानी जाती है अगर आपको सिंगपूर जाना है तो आपको दिल्ली से सिंगपूर की फ्लाइट आने जाने का फुल 17,000 रुपे खर्च करने पड़ सकते हैं साथ में ही एक दिन का होस्टल चार्ज 1500-2000 रुपे खर्च करना पड़ सकता है तो दोस्तो यह थी सिंगपूर देश के बारे में कुछ रोचक और जवरजस्ट फैक आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और साथ में ये भी बताएं कि अगला वीडियो आप किस देश या राज्य पर देखना चाते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें अगर पसंद नहीं आया तो डिसलाइक करें फिर मिलते हैं अगले एक नए वीडियो में तब तक के लिए हमें इचाज़ते जैहिन वंदे मत्रम और तो और चैनल सब्सक्राइब करके जाएगा और बेल आइकन भी दवादेगे बाई